गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हो आप सब? आज फिर हम अपने नए क्वेश्चंस की श्रृंखला के साथ, हमारी लास्ट टू क्लास तो थ्योरी के पार्ट से हुई थी जिसमें हमने जेनेटिक्स को कवर किया था। जेनेटिक्स के हमने बेसिक फैक्ट्स उसमें जाने थे, हालांकि अभी उसमें कुछ भाग रह गया है जो हम किसी क्लास में कराएंगे, डीएनए आरएनए को और थोड़ा सा हम बढ़ा करके और उनके हमारी लाइफ में क्या क्या रोल है, एक क्लास में कभी उसके बारे में थोड़ी और एक्स्ट्रा चीज़ें रखेंगे। और नेक्स्ट वीक में फिर और किसी नए टॉपिक के साथ भी हम आएंगे। तो बच्चों हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें और अपने दोस्तों को जोड़ते रहें। और इस एग्जामपुर के चैनल पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत। आइए हम और मिलकर के क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं। ठीक है बच्चों, इसका कमेंट बॉक्स नहीं है इसमें, खोल दो। Which one of the following is a useful fungal association between fungi and the roots of higher plants? निम्नलिखित में से कौन सा कवक उच्च पौधों की जड़ों के बीच के लिए उपयोगी कार्यकारी संबंध है? मतलब यह बताना है आपको कि हायर प्लांट्स का और फंजाई के बीच में इसमें से कौन-कौन से संबंध हैं। तो एक एक करके हम बताते हैं इनको, तो हम सही क्वेश्चन के ऊपर अपना आप पहुंच जाएंगे हम। ठीक है, बायो फर्टिलाइजर, बायो फर्टिलाइजर जैसे एग्जाम्पल के लिए ये है राइजोबियम, एक जीवाणु होता है जो केवल रहता है दाल वाली फसलों की जड़ों में, जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है। ठीक है बच्चों, तो लेकिन दाल उच्च पौधे तो है नहीं, बहुत लोअर है, तो ये ऑप्शन भी चला गया। कोरेलॉइड रूट, ध्यान से समझेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन ही है जो हम क्वेश्चन करा रहे हैं, हमारे पीसीएस एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस में से ही हैं। ठीक है, कोरेलॉइड रूट किसके अंदर पाई जाती हैं? एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, साइकस। साइकस, इसमें क्या होता है, साइकस का जो प्लांट होता है उसकी जड़ थोड़ी बाहर आ जाती है, थोड़ी थोड़ी जड़ें, कुछ जड़ जो बाहर आ जाती हैं ऊपर ऊपर फैलने लगती है, और इनके अंदर रहती है एल्गी, शैवाल।
ये ऑप्शन भी चला गया, यहां तो फंजाई का पूछा है। और लाइकेन किसका एसोसिएशन है? लाइकेन है शैवाल व कवक का, शैवाल और कवक का है। और ये है ट्रीज यानी पेड़ प्लस कवक, यही पूछा है। कवक और उच्च पौधों की जड़ों के बीच में किसका संबंध है, यानी पेड़ की जड़, ये आ गया तो हमारा ये ऑप्शन ठीक है। Mycorrhiza is the association of the roots with the of higher plants. ठीक है, ध्यान से समझ लेंगे बेटे। गुड गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग, ठीक है ना। चलो इस पे ध्यान देंगे पढ़ाई पर। तो बच्चों फिर एक बार बता दें आपको, ये bio fertiliser rhizobium nitrogen fixation का काम करता है। कोरोलॉइड रूट में एल्गी जड़ों में घुस जाती है, जड़ थोड़ी बाहर निकल आती है, बाहर की तरफ आ जाती है जड़ निकलकर, साइकस में ये एसोसिएशन है। लाइकेन में एल्गी और फंजाई, शैवाल और कवक का एसोसिएशन। और लाइकेन हमें एक चीज देता है बहुत इंपॉर्टेंट, ये हमें लिटमस देता है। लिटमस की प्राप्ति हमें लाइकेन से होती है, जो आपने सुना होगा लाल और नीले लिटमस बनाए जाते हैं क्योंकि लिटमस का ओरिजिनल कलर पर्पल होता है। लिटमस पर्पल कलर का, बैगनी कलर का होता है। इससे लाल और नीले लिटमस बनाए जाते हैं जिसका उपयोग एसिड और बेस के पहचान के लिए किया जाता है। तो बच्चों अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, हमारे चार क्वेश्चन इसमें कवर हो गए। देखो आ, जैसे होते हैं ना कि सर ने तो हमारे कुल बीस ही क्वेश्चन कराए। अरे भाई बीस क्वेश्चन को ये देखो उसमें एक्सप्लेनेशन कितने क्वेश्चन का आ रहा है, केवल टिक ही नहीं लगाना का लगा दिया, ये तो बहुत आसान है, दे दिया इसका आंसर भी इसका सी, फिर तो हमें बताने का कोई फायदा नहीं होगा। तो यदि हम उसमें एक क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं तो उसके अंदर चार क्वेश्चन हमारे कवर हो रहे हैं। तो ध्यान रहे ये चार क्वेश्चन हमारे इसके अंदर हो चुके हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेंसेशन, हिंदी में ही पढ़ते हैं, लंबे समय तक जोरदार शारीरिक परिश्रम, शारीरिक श्रम के बाद मांसपेशियों में थकान की अनुभूति होती है, क्यों? ये थकान थकान क्यों हो जाती है? हम यदि किसी मेहनत के काम को लगातार लंबे समय तक करते रहें, लंबे समय तक करते रहें, तो उसका कारण क्या होता है, क्यों दर्द होने लगता है? हम लगातार दौड़ते रहें, लगातार हम वजन उठाते रहें, लगातार हम बैठे भी रहें, लगातार हम लिखते भी रहें, लिखते लिखते हमारे हाथों में भी दर्द हो जाता है। और यदि ऐसे दर्द हो जाता है तो उसके अंदर क्या हो जाता है? जवाब है ये लैक्टिक अम्ल इकट्ठा जहां हो जाएगा वहां दर्द करता है। जो लैक्टिक अम्ल होता है कॉज पेन एंड फटीगनेस, थकावट करता है। थकावट, थकावट जो होती है वो इसी की वजह से होती है दर्द। और ये कब तक रहेगी? जब तक मसल्स में लैक्टिक अम्ल जमा रहेगा थकावट होगी। और जैसे ही लैक्टिक एसिड वहां से निकल जाएगा, आराम करते हैं, हम थक जाते हैं तो हमने सोचा रेस्ट करते हैं, रेस्ट करने से ये लैक्टिक एसिड ब्लड के द्वारा वहां से हट जाता है और हम फिर से हमारी थकावट दूर हो जाती है, भूल भी जाते हैं हमें कितनी थकावट थी। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बच्चों। ठीक है, वेरी गुड, हमारे कई बच्चों ने इसका जवाब दिया है, हुडा ने, बबीता ने और तनु ने। वेरी गुड बच्चों, कीप इट अप, लगे रहो इसी तरह से मेहनत करते रहो, आपकी मेहनत जरूर रंग लाएगी। थर्ड क्वेश्चन, इसमें मैचिंग करनी है। थर्ड क्वेश्चन में, थर्ड क्वेश्चन में आपको मैचिंग करनी है। हीमोफीलिया निम्न में से किसके अंतर्गत आती है? पहले तो यह है हीमोफीलिया क्या होता है। हीमोफीलिया में चोट लगने पर रक्त का स्राव लगातार होता रहता है, कोई इसका परमानेंट इलाज नहीं है। हीमोफीलिया का कोई इलाज नहीं है क्योंकि ये आनुवांशिक बीमारी है। ठीक है, आनुवांशिक रोग ये आ गया, आनुवांशिक बीमारी। आनुवांशिक बीमारी वो होती है जो बीमारी मां बाप से बच्चों में जाती है, उसे हम आनुवांशिक रोग कहते हैं। ठीक है बच्चों, समझ गए। आनुवांशिक हीमोफीलिया है, कलर ब्लाइंडनेस है, ये दो ऐसी बीमारी हैं जो माँ बाप से बच्चों में लगातार एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी तक जाती रहती हैं, इनका कोई इलाज नहीं है। सिकल सेल एनीमिया, ठीक है, ये ऐसी बीमारी इनका तो जिसको बच्चे को हो जाती है तो फिर जीवन भर उसी के साथ काम चलाना पड़ता है। अभी तक तो इनका कोई ट्रीटमेंट नहीं मिला है। डायबिटीज, अब हम डायबिटीज को देखें, डायबिटीज का संबंध किससे है? डायबिटीज होती है इंसुलिन की कमी से। डायबिटीज होती है इंसुलिन की कमी से। अब इंसुलिन क्या है? इंसुलिन एक हार्मोन है, तो ये हार्मोनल डिसऑर्डर हो गया। रिकेट्स, रिकेट्स के अंदर क्या होता है? बच्चों की हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं, बच्चों की हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं, तो शरीर में किसी की कमी हो जाती है और इसका संबंध है विटामिन डी की कमी से। अब विटामिन डी की कमी है तो अब इसका मतलब इसमें कोई डेफिशिएंसी हो गई, तो डेफिशिएंसी का मतलब अब हम इस पर आ गए। अब ये बचा रिंगवॉर्म दाद। दाद जो होता है इसका तो सीधा ही कवक से होने वाला, कवक से होने वाली बीमारी, ठीक है। अब इसमें हम सही ऑप्शन देख लेंगे। ए का दूसरा, दो दो में आ रहे हैं, बी का तीसरा, अभी तो हमारे ए और बी दो ऑप्शन चले आ रहे हैं, सी का एक, सी का एक और डी का चार, तो हमारा ये ठीक है, बी ऑप्शन इज राइट। हमारे कुछ बच्चों ने दिया होगा। गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग, ठीक है, वेरी गुड बच्चे। इसने बच्चे ने बताया two three one, Aman Yadav, very good, very good बच्चे, ठीक है। और इसने तनु सचन ने भी बताया, ठीक है, और बबीता ने भी बताया, Aman Yadav very good, keep it up, लगे रहो। अच्छी बात है, जितना आप मेहनत करना सीख जाओगे ना, जिस दिन आपने मेहनत करना सीख लिया आपके सिलेक्शन को कोई रोक नहीं सकता। बाकी हम सब लोग आपकी सबकी सेवा में यहां पर लगे हुए हैं। एग्जामपुर चैनल ने पूरा पूरे हिंदुस्तान में एक तहलका मचा दिया है और आप इससे जितने ज्यादा से ज्यादा बच्चे जुड़ोगे तो निश्चित रूप से आप सिलेक्शन यहां से लेकर ही जाओगे। मेहनत आपकी है, देखो जब तक मेहनत नहीं करोगे तब तक कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है, ठीक है बच्चों। तो ये क्वेश्चन भी हमारा हो गया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आप देखो, इसी में भी हमें मैचिंग करनी है लिस्ट ए और बी में। स्तन हड्डी, कॉलर बोन, घुटने की टोपी, शोल्डर ब्लेड। देखो ऐसा है बिल्कुल जो सेंटर में हमारे जो दोनों जहां पर पसलियां जुड़ी होती हैं, इस गड्ढे से लेकर के हमारे पसलियों के बीच तक की जो जगह है, बीच में एक बोन होती है, उस बोन को कहते हैं स्टर्नम। तो ब्रेस्ट बोन का संबंध हो गया आपका इससे, ठीक है।
कॉलर बोन, कॉलर बोन को ये जो है कॉलर, जहां पर हमारे कॉलर लगे हैं शर्ट के, टी शर्ट के, जो यहां पर एक बोन आती हुई दिखाई देती है, इसे हिंदी में कहते हैं हसली। हसली कहते हैं। तो हसली देखो सीधा दिख रहा है, ये रहा क्लेविकल। देखो टेक्निकल नाम तो ये हो गया क्लेविकल, ठीक है, लेकिन यहां देख रखा है हसली, ठीक है, हसली दे रखा है। तो यहां पर इसकी मैचिंग इसके साथ हो गई, इसकी मैचिंग इसके साथ हो गई। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नी कैप, जहां पर हमारी अपर लेग और लोअर लेग मिलती है दोनों। अपर लेग हमारी जांघ की हड्डी इस तरीके से हम देखें, नीचे दो बोन निकल करके जाती हैं जिन्हें हम टीबियो फिबुला कहते हैं। यहां पर बीच में जो कैप होता है, आप सब महसूस करते होंगे, आपके सभी के लेग्स में होंगे। तो नी कैप और नी कैप का बायोलॉजिकल नेम है पटेला। तो ये मैचिंग आपकी इसके साथ हो गई, ये मैचिंग इसके साथ हो गई। अब इसमें एक हमारा बचा अभी ऑप्शन शोल्डर ब्लेड। अब एक ही बचा था शोल्डर ब्लेड का, ये रहा। अब इसमें से कौन सा ठीक है बताओ बच्चों। गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग मासूम, शौर्य, आराध्या। ठीक है बच्चों, पढ़ाई में ध्यान दो। ऑप्शन हमारे बने इसके अनुसार फोर वन टू थ्री, शायद दिख नहीं रहा होगा इस पर लाइट पर, फोर वन टू थ्री, और इनमें से कोई भी ऑप्शन ये वाला नहीं है। फोर वन टू थ्री, तो ये सब गलत हैं, चारों गलत हैं। ऐसा क्वेश्चन जो आएगा उसमें नन ऑफ द अबव वाला ऑप्शन आ जाएगा यदि यही है, ठीक है। तो इसमें फिफ्थ ऑप्शन होता तो फिफ्थ वाले में ये होता, इसमें किसी से टैली नहीं कर रहा, हमारा सीक्वेंस ये होगा। हमने आपको समझा भी दिया कि कौन सी बोन किस में पाई जाती है, ठीक है बच्चों, समझ गए ना आप इस क्वेश्चन को। तो ये क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं हमारे बॉडी की बोन्स के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाले, ठीक है बच्चों। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Which one of the following organisms can serve as a biofertilizer for rice crop? निम्नलिखित में से कौन सा जीव चावल की फसल के लिए जैव उर्वरक के रूप में काम करता है? ठीक है, ऐसा होता है, देखो धान की खेती आप सबने होती हुई देखी होगी। धान की खेती जब मई जून में शुरू होती है, कहीं कहीं जुलाई तक भी जाती है। हम उस उसमें पानी भरते हैं लगभग आठ इंच से लेकर के पंद्रह इंच तक का, कहीं कहीं अठारह इंच तक का भी, एक डेढ़ फीट तक का पानी भरा जाता है। तो पानी इतना ज्यादा क्यों भरा जाता है, ध्यान से समझ लेंगे इस पॉइंट को। अक्सर हम समझ तो यूं लेते हैं कि ज्यादातर हमारे किसान बंधु उनको टेक्निकल वो चीजें नहीं पता क्यों बढ़ते हैं। हम पानी, हम सोचते हैं कि पानी भरते होंगे हमारी फसल कहीं सूख न जाए। देखो, सूखने से बचाने के लिए तो थोड़ा सा पानी भी, दो इंच पानी भी बहुत है, एक इंच पानी बहुत है, वही सूखने से बचा लेगा। हर तीन चार दिन में, गर्मी का टाइम होता है, हर तीन चार दिन में हम उसमें पानी देते रहें, वो तो चल जाएगा। लेकिन उसके अंदर पानी इसलिए भरा जाता है, उस पानी के अंदर कुछ उगाया जाता है प्राकृतिक रूप से, उसके अंदर उगाई जाती है ये ब्लू ग्रीन एल्गी। और ब्लू ग्रीन एल्गी का काम होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण। तो एक तरह से यहां पर ये मैन्योर खाद तैयार हो रहा है इसके लिए। ये सबसे सस्ता मेथड होता है इनके लिए, सबसे सस्ता पड़ता है। इसलिए धान की फसल में पहले 45 से 50 दिन तक जितना ज्यादा पानी भर जाएगा, पानी वो सड़ेगा। सड़ने का मतलब ये होगा उसके अंदर ब्लू ग्रीन एल्गी तैयार हो जाएगी और वो नाइट्रोजन फिक्सेशन करके, इसीलिए चावल की ये धान की फसल को किसी खाद की या उर्वरक की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि इसी मेथड से ये हो जाता है। इसके नीले हरे शैवाल विशेष रूप से उनका नाम भी लिख देता हूं, एनाबीना ये और नॉस्टॉक, ये उसके अंदर उग जाते हैं अपना आप ही। बाकी नीले हरे शैवाल याद रखोगे, ब्लू ग्रीन एल्गी, नीले हरे शैवाल उसके अंदर होते हैं। तो ये क्वेश्चन अब ये शायद सी आएगा यहां पर, ये नॉस्टॉक ही आ गया। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान रखना इस क्वेश्चन को। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अब हम। क्रमादेशित कोशिका मृत्यु, ऐसा है देखो, कोई भी सेल होती है, प्रत्येक सेल का मरने का समय उसके अंदर सूचना के आधार पर तय होता है। प्रत्येक जीव जो दुनिया में पैदा होता है उसकी मरने का भी टाइम निश्चित होता है। हम समझते हैं कि मेरी आयु 80 साल जाएगी, या कोई कहता है मैं 100 साल तक जीऊंगा, लेकिन उसके अंदर की जो स्थिति है सेल के अंदर, उसकी मरने का समय निश्चित होता है। जैसे एक मच्छर 10-12 दिन में मर जाता है, मक्खी मर जाती है 20 दिन में, या डॉग मर जाता है 8 से 10 साल में। वास्तव में क्या होता है कि उनकी सेल की जीवित रहने की क्षमता समाप्त हो जाती है। ठीक है, कई बार समय से पहले मृत्यु इसलिए हो जाती है कि उसके जो वाइटल ऑर्गेन्स हैं, वाइटल ऑर्गेन्स काम करना बंद कर देते हैं। किसी का हार्ट अटैक हो जाता है, जैसा हम अपने लिए समझते हैं ये प्रॉब्लम किसी और को भी हो सकती है। डियर, कई बार डियर पर जैसे ही टाइगर लायन हमला करते हैं, कई बार उसे देख करके उसकी धड़कन रुक जाती है, बस उसका शिकार और आसान हो जाता है टाइगर उनका। बाकी तो वो एफर्ट्स लड़ाई कर ही नहीं पाता, अपने आप को सरेंडर ही कर देता है, क्योंकि उसके अंदर इतनी क्षमता नहीं होती है। तो होता क्या है, सेल की जो डेथ होती है, सेल की डेथ की प्रोसेस को कहते हैं ये कोशिका की मृत्यु सेलुलर और आणविक नियंत्रण के रूप में रहती है, काम करना बंद कर। देखो एजिंग क्या है, बुढ़ापा। प्रत्येक कोशिका को बुढ़ापा तो आना ही है, ठीक है, धीरे धीरे ग्रो करते हैं। किसी को बड़ा ओल्ड एज, हम सब लोग भी कभी ना कभी हम जैसे रोज एक दिन हम बुढ़ापे की ओर अग्रसर हो जाते हैं, तो एजिंग कहते हैं उस प्रोसेस को, ठीक है। इसी एजिंग के साथ साथ हमारे अंगों की कार्य करने की क्षमता में धीरे धीरे कमी आने लगती है। अगला है डीजेनरेशन। डीजेनरेशन होता है अंगों की क्षमता में कमी, अंगों का ह्रास होने लगता है, लिवर की क्षमता में कमी आ जाती है। लिवर जैसे एक 20 साल के बच्चे का लिवर वसा को पचाने में बहुत बड़ा रोल रखता है, लेकिन वही उसी वही 60 साल का हो जाएगा तो वो तेल और घी की पचाने की क्षमता समाप्त हो जाएगी। यही कहा जाएगा कि यकृत कमजोर पड़ गया, लीवर कमजोर पड़ गया। ठीक है बच्चों, समझ रहे हो ना इस क्वेश्चन को? अब तो ये आ गया डीजनरेशन हो गया, नेक्रोसिस भी होती है, डेथ को कहते हैं। ये भी डेथ ऑफ लीव्स, पत्तियों की मृत्यु को कहते हैं, पत्तियों की मृत्यु।
जो पत्तियों पर आ, किसी की कमी की वजह से, किसी मिनरल की कमी की वजह से, इसको हम रेगुलर बैच में जब आएंगी चीजें उन सबको पढ़ेंगे हम। नेक्रोसिस है, क्लोरोसिस है, पत्तियां मरने लगती हैं साइड से धीरे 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 करके, यानी मृत्यु की ओर अग्रसर होती है। यहां तो ये प्रोग्राम्ड डेथ है, एपोप्टोसिस। अभी तक हमारे साइंटिस्ट इसको प्रोसेस को अभी तक बदलने की क्षमता डेवलप नहीं कर पाए। जिस दिन इस पर कंट्रोल हमने कर लिया, हम किसी भी जीव को लंबी आयु दे सकते हैं, उसके हमने सेल के प्रोग्राम को बदल दिया। यहीं पर हमारी साइंस फेल होती हुई दिखती है। यहीं कहते हैं where science fails and God's creation begins. ठीक है बच्चों, तो हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Tape worm is a hermaphrodite. फीता कृमि एक हर्मेफ्रोडाइट है। हर्मेफ्रोडाइट का मतलब क्या होता है? इसके लिए एक और वर्ड है द्विलिंगी। द्विलिंगी को हम दिखाते हैं ऐसे, दोनों सेक्स जिसमें हो, दोनों सेक्स, नर और मादा जब एक साथ होते हैं, नर और मादा, अर्थवॉर्म और टेपवॉर्म दो ऐसे बहुत फेमस एग्जाम्पल हैं जो हर्मेफ्रोडाइट हैं, मेल फीमेल एक ही में होते हैं। बाकी हम सब जानते हैं, हम ज्यादातर जो एनिमल्स हैं सब में नर और मादा अलग-अलग होते हैं। ठीक है, इतने मैच्योर बच्चे आप सब हो, इस सब चीजों को आप जानते हो। ठीक है, अब राउंड वॉर्म है सेपरेट, बिल्कुल सही है, ये भी स्टेटमेंट ठीक हो गया, ये आ गया। गोल कृमि में सेपरेट सेक्स होता है, बिल्कुल ठीक है। फाइलेरिया एक निमेटोड के कारण होता है, ये भी ठीक है, लेकिन कीनिया वॉर्म जो होता है एनलिड है, ये गलत हो गया, ये भी यही है, निमेटोड का मेंबर है। अब इसमें से कौन-कौन से स्टेटमेंट ठीक हो गए? पहला, दूसरा और तीसरा। पहला और दूसरा ठीक है, तो पहला, दूसरा और तीसरा, तो हमारा ये स्टेटमेंट इसका सही हो गया। ये वाला गिनिया फिर जो होता है वो भी यही है, लेकिन यहां पर एनलिडा लिखा है। और एनलिडा में कौन आता है? एनलिडा में आने वाला है अर्थवॉर्म, केंचुआ।
केंचुआ इसी के अंदर आता है। ठीक है बच्चों, समझ गए। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेल में कौन सा कोशिकांग जिसमें न्यूक्लियस के अलावा डीएनए होता है? न्यूक्लियस के अलावा डीएनए। देखो सामान्यतः हम ये सब जानते हैं और आगे पढ़ेंगे भी, जो सेल होती है, सेल के अंदर ये सेल है और ये न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस के अंदर होता है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम होते हैं, क्रोमोसोम, ठीक है, क्रोमोसोम, और क्रोमोसोम के अंदर होता है डीएनए। क्रोमोसोम मैं इसमें लिख देता हूं, शायद दिख ना रहा हो आपको। क्रोमोसोम यानी क्रोमोसोम को हम कहते हैं गुणसूत्र, न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, और ये क्रोमोसोम्स बने होते हैं डीएनए के। बच्चों, प्यारे बच्चों, ये सब डीएनए के बने होते हैं और डीएनए के अंदर पूरी सूचनाएं एकत्रित रहती हैं, और यही डीएनए है जो सूचना को एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी तक लेकर के जाता है। कल की क्लास में हमने डीएनए पे यहीं पर समाप्त किया था, आपको याद आ गया होगा जो बच्चे कल हमारी क्लास में रहे होंगे। ठीक है बच्चों, तो ये डीएनए हो गया यहां पर, न्यूक्लियस के अलावा डीएनए। अब आप ये इस ये बताना है कि इसके अलावा, न्यूक्लियस के अलावा डीएनए कहां पाया जाता है? डीएनए सेंट्रियोल में नहीं पाया जाता, गोल्गी एपरेटस में नहीं पाया जाता, लाइसोसोम में नहीं पाया जाता, पाया जाता है ये। और एक और जवाब एडिशनल में लिख देता हूं, क्लोरोप्लास्ट में, हरित लवक में, ये भी है और ये भी है। तो आपका सही जवाब ये हो गया। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर डीएनए पाया जाता है, इसलिए इन दोनों को बहुत इंपॉर्टेंट टर्म लिखने जा रहा हूं एक मैं इनके लिए, आपको याद भी आ जाए कई बच्चों को। माइटोकॉन्ड्रिया को और हरित लवक को कहा जाता है सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेल, अर्ध स्वचालित कोशिकांग।
अर्ध स्वचालित कोशिकांग, यानी ये आधे काम अपने अपने आप कर लेते हैं। जैसे न्यूक्लियस को कहा जाता है, न्यूक्लियस को कहा जाता है ब्रेन ऑफ सेल, कोशिका का मस्तिष्क, इसलिए कहते हैं because it control whole cell, ये पूरी कोशिका का नियंत्रण करता है। लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया और ये हरित लवक दो ऐसे कोशिकांग हैं। अच्छा चला गया सब, आ गया, अच्छा चलो, ये एक्चुअली पता नहीं, चलो ठीक है बच्चों, अब ये देख रहे हो ना, आपको जूम में था और थोड़ा बड़ा दिख गया है, बिल्कुल ठीक है। हाँ जूम में बोला बच्चे ने, अमन ने बोला, ठीक है। तो अब आप फिर से समझ लो, एक बार समझा दे रहा हूं मैं। Which organelle in the cell other than the nucleus contains DNA? DNA सामान्यतः न्यूक्लियस के अंदर होता है। डीएनए कहां होता है? न्यूक्लियस के अंदर होता है, जिससे क्रोमोसोम बना होता है, और यही क्रोमोसोम है जिस पर जीन उपस्थित होती हैं, जीन भी डीएनए की मिलकर के बनी होती है। तो ये क्वेश्चन था कि किस कोशिकांग में न्यूक्लियस के अलावा कहां पाया जाता है, ये माइटोकॉन्ड्रिया था, और दूसरा क्लोरोप्लास्ट यानी हरित लवक, इन दोनों में पाया जाता है। इन दोनों को ही कहा जाता है सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेल, अर्ध स्वचालित कोशिकांग। ये दोनों अपने ज्यादातर काम अपने ऊपर ही कर लेते हैं, न्यूक्लियस के ऊपर डिपेंड नहीं करते, क्योंकि ये दोनों ही ऐसे हैं, ये वाइटल ऑर्गेन हैं। क्लोरोप्लास्ट में पौधे अपना खाना बनाते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया में होती है प्रोसेस, माइटोकॉन्ड्रिया में प्रोसेस होती है रेस्पिरेशन, श्वसन होता है, और क्लोरोप्लास्ट यानी हरित लवक के अंदर प्रकाश संश्लेषण होता है, प्रकाश संश्लेषण। ठीक है बच्चों, बहुत अच्छे क्वेश्चन थे हमारे, कई क्वेश्चन इसके अंदर कवर हो गए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब हम athlete foot is a disease, यही है, हिंदी अंग्रेजी में यही रहेगा ये। एथलीट फुट किससे होती है? ये होती है कवक से, कवक से होने वाली बीमारी। ये पैर की जो उंगलियां होती हैं जिन्हें हम टोज कहते हैं, बरसात के दिनों में अक्सर कई लोगों की उसमें फंगस लग जाती है और उसमें वो उंगलियों के बीच में गलने लगती हैं, काफी लंबा समय भी लग जाता है इसके इलाज के लिए। क्यों? क्योंकि हम शुरू में ध्यान नहीं देते, पानी से इन्फेक्शन होते होते सभी उंगलियों के आसपास और पैर के ऊपर भी पहुंचने लगता है। तो उस बीमारी को एथलीट फुट के नाम से जाना जाता है।
एथलीट फुट, कवक से होने वाली बीमारी। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बच्चों। नेत्रदान में आंख के किस भाग को दानदाता से लेकर प्रत्यारोपित किया जाता है? कौन सा? क्योंकि आई डोनेट अक्सर देखो ऐसा है, आई डोनेशन कितना बड़ा काम है। आई डोनेट कर देने से हम हमारी डेथ हो गई, मेरी होगी डेथ, और मेरे डेथ के बाद हमारे सब संस्कार कहीं दफनाया जाता है तो कहीं जलाया जाता है, आंख भी जल जाएंगी या सड़कें खत्म हो जाएंगी, मिट्टी बन जाएगी। और यदि हमारे मरने के चार से छह घंटे के अंदर आंखों को निकालकर डॉक्टर के के माध्यम से हम किसी को दान में दे दें तो उस व्यक्ति को नौ उसको उसको दृष्टि मिल जाएगी। कितना अच्छा काम होगा। इसीलिए हमें नेत्रदान महादान के नाम से जानते हैं। आजकल हम इतने एजुकेट हो चुके हैं कि हम आंख दान करने में हिचकिचाते नहीं है। कभी एक समय था कि आंख दान दे दो, मरने के बाद बाबा दे दोगे ना भैया मैं नहीं दूंगा। क्यों? क्योंकि अगले जन्म में बिना आंख का पैदा होऊंगा। ऐसी हमारी मान्यताएं थी जो आजकल हमारे आधुनिक विज्ञान में ये सब लोग हमने मानना शुरू कर दिया है। इसलिए आप जैसे आजकल के बच्चे तो ऐसे क्या पूरी बॉडी को दान देने को तैयार रहते हैं कि यदि डेथ के बाद हमारी बॉडी किसी के भी प्राण बचा पाती है, चाहे लिवर के रूप में, चाहे हार्ट के रूप में, या लंग्स या पैंक्रियाज, जो जो वाइटल ऑर्गन्स हैं, इन सबको दान देने के लिए लोग आफ्टर डेथ तैयार रहते हैं। कितने लोग हैं जो कोमा में चले जाते हैं, कोमा में जाने पर पेरेंट्स अपने बच्चे के इन ऑर्गन्स को, क्योंकि मर गया तो बेकार हो जाएंगे, बेटर है कि मरने तो वाला है ही वो, उसमें immediate as the person dies organs are removed and kept in the safer chemicals then transfer to the person. जहां जहां जरूर हॉस्पिटल को जरूरत होती है क्विकेस्ट वे में वहां पर पहुंचा देते हैं। आधा से एक घंटे के अंदर अधिकतम हार्ट ट्रांसप्लांट करा जा सकता है। हुए इंडिया में ऐसे बहुत सारे बीस पच्चीस केस हो चुके हैं जिसमें मरते ही इमीडिएट निकाल करके एक घंटे के अंदर में पूरा ग्रीन, यहां दिल्ली में ही बनाया गया है, फरीदाबाद से दिल्ली तक और गुड़गांव से दिल्ली तक और चेन्नई वगैरह साउथ में ऐसे एग्जाम्पल ज्यादा देखने को मिले हैं। ठीक है बच्चों, तो अब आप इसको समझेंगे। इस क्वेश्चन का जवाब आप लोगों ने दे दिया होगा, दे चुके होंगे। वेरी गुड, हमारे बहुत बच्चों ने इसका जवाब दे दिया है, वेरी गुड। तो इसका जवाब हो गया कॉर्निया। कॉर्निया को निकालकर किसी दूसरे नीडी पर्सन को, पता नहीं आवाज,
नहीं आप चेक कर लीजिए कितनी बैटरी उसमें।
अच्छा
आवाज़ नहीं आ रही
फिर कैसे हो रहा है सर, आवाज नहीं आ रही क्या? बच्चे बोल रहे हैं
बच्चे बोल रहे हैं क्या?
नहीं तो
आवाज़ आने की बात है सर, एक्चुअली मतलब सारे बैटरी में सर।
ये बिल्कुल।
कोई नहीं कोई नहीं चेंज हो जाएगी कोई।
तो ठीक है बच्चों, ये वाला क्वेश्चन हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब हम ऐसा है, देखो ये वाला क्वेश्चन भी बहुत रोचक क्वेश्चन है। इसमें थोड़ा सा इस क्वेश्चन के अंदर मैं कुछ ऐड कर देता हूं, ये अधूरा रह गया था। एक आदमी जिस, जिसका रक्त समूह ज्ञात नहीं है, एक गंभीर दुर्घटना से मिलता है और उसे तुरंत रक्त आधान की आवश्यकता होती है। ठीक है, आप समझ गए। एक व्यक्ति एक्सीडेंट से गुजरता है और इतना ज्यादा रक्त बह जाता है कि उसका ब्लड चेक करने का भी डॉक्टर के पास समय नहीं होता है और उस व्यक्ति को बचाने के लिए इमीडिएट ब्लड देना है। अब आप ये बताओ बच्चे, जब मैं समझता हूं जवाब जरूर दे देंगे कि कौन सा ब्लड ग्रुप उस व्यक्ति को इमीडिएट बिना किसी जांच के चढ़ाया जा सकता है जो व्यक्ति को परेशानी ना हो। तो बताओ बच्चों, इसमें से कौन सा होगा? ओ आर एच पॉजिटिव, इसे हम ओ पॉजिटिव करके लिख सकते हैं, एक ही बात है। इसे हम ओ निगेटिव दे सकते हैं, इसे हम यहां लिख सकते हैं ए बी पॉजिटिव, और ये हो गया ए बी निगेटिव। अब इसमें से कौन सा ब्लड बताओ बच्चों? इसमें से उसको देंगे जो ब्लड ग्रुप यूनिवर्सल डोनर है। यूनिवर्सल डोनर, सर्वदाता, फैक्ट है। कौन सा है, कोई बताएगा बच्चा? नहीं भाई, अभी तो सही जवाब किसी का नहीं आया। Akanksha wrong, no no. Universal donor जो सबको ब्लड दे सकता है, ये है O negative. O negative, O negative is universal donor. ध्यान रखेंगे, ये ऐसे फैक्ट हैं, ये तो हमें टिप्स पे होने ही चाहिए। हालांकि एक क्लास में आपको मैं कभी भी इसमें पूरे ब्लड ग्रुप का किस किस तरीके से निर्माण होता है, क्या क्या किसके पास एंटीजन एंटीबॉडी कौन सी है, वो आपको मैं यूट्यूब पर आपके इसमें जरूर से कराऊंगा। हो सकता है नेक्स्ट वीक में ही करा दूं, ठीक है। तब यदि कहीं आपका किसी को ज्ञात नहीं होगा तो सारी चीजें आपको पता चल जाएंगी बच्चों। तो अब इसमें एक और क्वेश्चन बता दो, यूनिवर्सल डोनर तो ये हो गया, यूनिवर्सल एक्सेप्टर कौन सा है?
सर्वग्राही, जो सबसे ब्लड ले सकता है, कौन सा है वो बताओ बच्चों? जो सबसे ब्लड ले सकता है वो कौन सा ब्लड ग्रुप है? इसी क्वेश्चन में जोड़ दिया हमने और इसमें वो सही ऑप्शन इज गिवन दे रखा है वो सही ऑप्शन। बताओ बच्चों, वो है ए बी पॉजिटिव, सबसे ब्लड ले सकता है और ओ निगेटिव सबको दे सकता है। तो ध्यान रखना, इमरजेंसी सिचुएशन में ओ निगेटिव ब्लड की सबसे ज्यादा नीड होती है। और एक और बता दें, पूरी दुनिया में ध्यान रखना ये भी पॉइंट भी, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा लोग ओ निगेटिव के ही मिलते हैं, लगभग तैतीस चौंतीस परसेंट, थर्टी फोर परसेंट। तो ये बहुत हमारे लिए बड़े उसकी बात है कि इसका मतलब कुछ ना कुछ प्रकृति ने ऐसी चीज दी है। और ऐसे, और आजकल तो ब्लड डोनेशन की जब बात आती है, हमें किसी को भी कभी भी ब्लड डोनेशन से मना नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जिस दिन हमारी लैब में बनने लगेगा एक दूसरे से इसको भी मांग नहीं पाएंगे। अन्यथा हमारे समाज में आज भी कहीं भी होता है तो मांगा जाता है भाई ऐसे ऐसे भाई ब्लड चाहिए, भाई आप में से कौन दे सकता है। लेकिन इसमें सबसे ज्यादा डोनर यंगेस्ट बच्चे हैं, 20 साल से लेकर के 30 साल के लोग। इसमें कहीं भी कोई हिचकिचाता नहीं और घर बताते नहीं है। घर यदि बता दिया तो मम्मी और दादी उन्हें देने नहीं देंगी, क्योंकि पुरानी सोच हो जाती है। और आप जैसे स्मार्ट बच्चे तो आजकल बिल्कुल नहीं बताते, देने के बाद महीनों बाद बताते हैं। नहीं तो माँ और दादियां यही कहेंगी अरे बच्चा तो कमजोर हो गया, बताओ जरूरत थी लेने की, दे के आ गया। ठीक है, इसलिए कभी भी मत हिचकिचाना। और जितना ज्यादा आप ब्लड जो है हर 3 से 4 महीने 6 महीने में दोगे, और अच्छी क्वालिटी का और ज्यादा आपके अंदर ब्लड का निर्माण होगा। ठीक है बच्चों, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं अब हम। अब देखो ये है एपीफाइट। एपीफाइट का नाम आपके दिमाग पर तुरंत आ गया होगा। ऐसे पौधे जो दूसरों पर निर्भर करते हैं। ऐसा है देखो, एपीफाइट कौन से होते हैं? ऐसे पेड़ पौधे जो दूसरे पेड़ के ऊपर उग जाते हैं। अक्सर देखा हो आपने, पीपल कहीं भी उग जाता है, दीवार में जगह मिल गई तो मिल गई, और पता लगा किसी पेड़ के कहीं भी जगह मिल गई वहां पीपल उगा मिल जाएगा आपको। कितनी जगह, नीम के साथ भी, जामुन के साथ भी, सिरिस के साथ भी। ऐसे कई हमारे पेड़ पौधे हैं जो दूसरे के सहारे से उग जाते हैं। अब उनको उनसे क्या फायदा है? उनसे भोजन मिलेगा? नहीं। उनसे छाया मिलेगी? नहीं। उनसे पानी मिलेगा? नहीं। उनसे मिलेगा केवल ये।
मैकेनिकल सपोर्ट। एपीफाइट अपनी जड़ से, से जल ग्रहण करेंगे, अपनी जड़ से ही लेंगे, जड़ अंदर से साथ साथ होती हुई मिट्टी के अंदर ही जाएगी। जब तक नहीं पहुंचेगी तो वर्षा का पानी जो इकट्ठा हो जाता है, बढ़ जाता है, कहीं गीलापन होता है, उससे ही सोख लेते हैं और खुद अपना भोजन भी बनाते हैं। भोजन स्वयं, भोजन का निर्माण भी वो स्वयं करते हैं, उसके ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं। ठीक है, तो बच्चों एक ये क्वेश्चन और अगला क्वेश्चन आपके लिए, a class of animals known as marsupials is a characteristic feature of, जानवरों का एक वर्ग जिसे मार्सुपियल कहा जाता है के रूप में जाना जाता है। अब देखो ये मार्सुपियल अंग्रेजी हिंदी में एक जैसा रखा गया है, दरअसल में हिंदी आते ही इसका जवाब आप में से कमजोर से कमजोर बच्चा भी दे देगा। मैं लिख देता हूं, अब जवाब दो आप। कंगारू इनमें से किस कंट्री की एक विशेषता माना जाता है, ये तो आप बता दोगे अब। वेरी गुड, बहुत बच्चों ने बता दिया तो सभी बता दोगे, बिल्कुल बिल्कुल सही बताया। ठीक है बच्चों, तो ये है ऑस्ट्रेलिया। इसीलिए देखा हो ऑस्ट्रेलिया की टीम इंडिया आती है और इंडिया की टीम आजकल तो गई हुई है, तो इंडिया की जो टक्कर हो रही है इस समय कंगारुओं के साथ है। कंगारू पहली सीरीज जीत गए, हम दूसरी सीरीज जीत गए, तीसरी भी हम ही जीतेंगे, ये मान के हमें चलना चाहिए पहले से ही। ठीक है, तो अब आप समझ गए। तो कंगारू जो होते हैं ये वही मिलते हैं उसी ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, और ये कभी किसी को देते भी नहीं है। क्यों? क्योंकि उनका ये नेशनल एनिमल है, उनकी पहचान है, उनका सिंबल है, तो ये कभी उसको देते नहीं है। तो बच्चों ये बहुत अच्छे क्वेश्चंस आज हमारे आपके साथ डिस्कस हुए हैं और कल फिर अगले क्वेश्चन की हम सीरीज के साथ आपके सामने फिर आएंगे। आज क्लास हम यहीं एंड करते हैं। बच्चों अच्छे से रिवाइज करते, करते रहना। ठीक है, गुड नाइट बच्चों, जय हिंद, जय Exampur। Okay, thank you very much.